हलो दोस्तों वेलकम टो माई चेनल अस्पी विराज आज हम 22 अक्टूबर 2018 की रेल्वे ओनलाइन एक्जाम के तीनों सिफ्ट के सारे क्यूशन देखेंगे जो करन्ट अफेर साइन्स से रिलेटेड क्यूशन है तो चलो स्टार्ट करते हैं क्यूशन नमबर बन महला किरके टी क्यूशन नमबर टू चंद्रबाबू नाइडू किस पार्टी से समझ दित थे तो आंसर होगा तेल्गू देशम पार्टी क्यूशन नमबर त्री 12 ओलंपिक गेम कहां उचित हुए तो आंसर होगा रियो ब्राजिल में क्यूशन नमबर पूर गुड किस का श्रूत है तो आंसर होगा कार्बो हाइटीट का क्यूशन नमबर पांच आजात हिंद फोज के संस्तापक कौन है तो आंसर होगा सुबाचंद्र बोस क्यूशन नमबर च्छे अर्थ का सबसे बड़ा पारस्तितिकी तंत्र है तो आंसर होगा जेयो मंडल क्यूशन नमबर साथ जंगल बुक किस ने लिखी तो आंसर होगा रोडियाट की प्लिंग ने क्यूशन नमबर आट हिरो सिमा पर पर मानू हमला कब हुआ तो यह हुआ था चेज़ ने सो mentality को जे जो अमेरिका ने गिरवाया था और इसके तीन दिन बात नागो सागे पर नोएगस मेरिका ने सो unity पर अमेरिका ने बंब गिराया था ये दोनों ही देज जापान के अंदर आते हैं Q9 जारखन के राधानी तो आंसर होगा रांची तोस्तों राधानी से बहुत सारे Q9 पूछे जा रहे हैं तो आप प्लीज इनको लर्न जरूर कीजिए और सभी स्टेट के गवरनर और सियम को जरूर देखे जाएए इनसे बहुत सारे Q9 पूछे जा रहे हैं Q10 भारत की करसी नितिकप शुरू हुई तो ये हुई थी गुने सो सट्चत में Q11 कोना का परसित सुर्य मंतिर का निर्मान किस ने कराया Q11 उप्तवचा किसे कहते हैं Q13 अमेरिका में एक वेक्तिक कितनी बार अधिकतम राष्टर पती बन सकता है तो आंसर होगा 2 बार दोस्तो राष्टर पती ओमा जो अमेरिका की राष्टर पती थे जो दो बार राष्टर पती बने थे तो आपको पता होगा कि अमेरिका में सिर्टोबर ही राष्ट्रपती बन सकते हैं Q14, लेट फिल में कौन से गेस उस सरचित होती है तो आंसर होगा मैथेन गेस Q15, नोबेल पुरिसकार कौन से देश में दिया जाता है तो आंसर होगा स्वीडन में Q16, C6 Q16, अश्टुल का नाम तो आंसर होगा साइक्लोहेक्सना Q7, दादा साफ वाल के पुरिसकार के पड़ता मिचे था तो इसका आंसर होगा देवी का रानी Q18, पालवन्स के संस्तापक तो आंसर होगा धरमपाल Q18, रेडाडा की से समझ दी थे तो आंसर होगा दूलब और पादब प्राणियों से Q20, ये नरेंदर मोधी किसने नंबर के परधान मंत्री थे तो आंसर होगा पंदा नंबर के Q21, पर्स 2018 का बजट कितने पेस किया तो आंसर होगा अरुन जेटली जो हमारे वितमंत्री है Q22, पाँचवी आवर्ती में सबसे भारी दात्तु बताईए तो आंसर होगा असेंटीन Q3, कारबन मोनो उकसाइट का भार बताईए तो आंसर होगा 12 प्लेस 12 एकवल टू 28 Q24, विजे हराचे ट्रोफी 2017 किसने जीती तो आंसर होगा कनाटका ने ये कनाटका ने ये ट्रोफी तीन बार जीती है Q25, ग्लोबल इंडेक्स में भारत का इस्तान तो उसमें भारत का एक सो तीन बार इस्तान था Q24, मानिपूर के मुख्य मंतरी तो ये होगा एन विरेन सिंग Q25, नेती आयो का घटन कब हुआ तो आंसर होगा एक जन्वरी 2020 को Q26, मूर्ती देवी अवोर्ट किसे मिला तो आंसर होगा जी गो स्वामि को Q27, कीबोर्ड है तो कीबोर्ड एक इन्पूर्ट डिवाइस है Q28, गोवा के मुख्य मंतरी तो ये हैं मनोहर पारिकर तो प्लीज दोस्तो ये क्यूशन मुख्य मंतरी और राधानी के क्यूशन बार बार डिपीट हो रहे हैं तो प्लीज आप इनको एक बर जुरूर्ड करके जाए Q29, तो आंसरों का शांतनो नारायन Q30, डारेक बरेली की बर्फी ये मूवी है, बरेली की मूवी इसकी डारेक के बारे में पुछा है तो उसका नाम है अश्वनी आयर धिवारी Q31, आर्जेंटिना की मुद्रा तो आर्जेंटिना की मुद्रा है पीसो Q32, टंगस्टन का गलनाव बिंदू Q33, इसमें पावर ओफ यूनीट का ऐसा ही मात्रक पुछा है तो इसका ऐसा ही पावर का ऐसा ही मात्रक होगा बोट Q34, मानव शरीर की सबसे चोटी हड़ी तो कान की हड़ी है Q35, मीट नाइट चिल्टरन के लिखा कौन है तो यह सलमान रुदिश Q36, सिखा टंटन किसे संबदी थे तो Q36, सिखा टंटन स्विमर है जो बैंगलोर की है Q37, सुधी तिरपती चीफ सिकूरिटी ओफ विच स्टेट तो यह कौन से स्टेट के है जार खंड के Q38, सत्यागरा आंदोलन कब शुरू हुआ तो आंसर होगा चंपारण में 1917 Q49, सुप्रीम कोर्ट के मुखे नादिश जो अभी बने है उनका नाम है राजन गोगी Q40, सोडियम को किसमें रखा जाता है तो सोडियम को मिट्टी के देल में रखा जाता है Q41, विजे नगर समराज्चे के संस्टापक है तो हरियर और बुका Q42, नीथी आयोग की फुल फॉर्म Q43, ओलम्पिक 2016 का मोटो तो इसका मोटो है Q41, सो के नोट पर रानी की वो बनी होती है Q45, बरिकां पक्ची बियार कहां पर इस्ती थे तो यह बस्ती सायर में Q46, चिकिशा के छेतर में शांती सहरूप बटनागर पुरस्कार 2017 किसे मिला तो यह मिला था अमी दत्ता और डिफपक गोर्ट को Q47, किस गरका ताप सरोचे हैं तो यह शुक्र गरका Q48, इंडिया रेकिंग इन टेस्ट किर्केट तो यह होगा फर्स्ट रेकिंग Q14, नमबर ओफ डबलो बीसी तो आंसर होगा छे अजार से अठारा अजार मिलिमीटर क्यू लीटर इस तीनों सिफ्ट के सारे क्यूशन हो गए हैं दोस्तों दोस्तों हमारे तीनों सिफ्ट के क्यूशन एक साथ वीडियो बनाने का यह है कि हम कम से कम टाइप में आपको ज्यादा से ज्यादा परसन दिखा सके जिसे आप एक्जाम की तैयारी अच्छे से कर सके और आप ज्यादा से ज्यादा क्यूशन कवर कर सके दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर किजिए और सिस्क्राइब करना ना भूले थैंक यू सो मच जे हिन जे भारत